अयोध्या पर विपक्ष की दुविधा यथावत जारी है। प्राण प्रतिष्ठा समारोह में अब गिनती के दिन बचे और विपक्ष अभी तक ये तय नहीं कर पाया कि उसको देश के इतिहास में इस इतने बड़े कार्यक्रम को लेकर अपनी भूमिका कैसे और किस रूप में तय करनी है। अभी तक विपक्ष तय नहीं कर पाया। उसको जाना है, नहीं जाना है, उत्साह से जाना है, बुझे मन से जाना है, जयकारा लगाना है, मौन रहना है। और एक बात तय है, अयोध्या इतना बड़ा समारोह है, इतना बड़ा अवसर है, इतना बड़ा पड़ाव है भारत के सांस्कृतिक आध्यात्मिक जीवन का कि इसमें विपक्ष का कोई भी दल अगर अपनी भूमिका तय नहीं करेगा तो वो चीज अखरेगी, उसके समर्थकों को भी अखरेगी। क्योंकि अंततः राम और राम का मंदिर राजनीति के किसी भी पटल से बहुत बड़ा है। वहां जन लोकदल, जनता दल, बसपा, सपा, भाजपा, कांग्रेस जैसा विभाजन नहीं। यही अयोध्या की खूबसूरती है। भारतीय जनता पार्टी ने इस सच को आज नहीं, अस्सी के दशक में समझा था, जब पालमपुर अधिवेशन में उसने अयोध्या आंदोलन के साथ खुद को खड़ा करने का फैसला किया था। और आज भी भाजपा हर कदम पर आगे चल रही है अयोध्या को लेकर, चाहे मंदिर के लिए आंदोलन रहा हो, चाहे मंदिर निर्माण का प्रश्न रहा हो, चाहे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का अयोध्या के प्रति समर्पण रहा हो, तो सारी चीजें देख लीजिए, विकास और विरासत। लेकिन विपक्ष अभी तक दुविधा में है। योगी जी कह रहे हैं कि जो पहले अयोध्या के नाम से संकोच करते थे, शर्माते थे, वो भी कह रहे न्योता लाओ, न्योता आएगा तो जाएंगे। तो akhilesh yadav जी कह रहे हैं कि भाजपा वालों का क्या लेना देना, कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा, वो क्यों परेशान है, जिसका बुलावा आएगा वो क्या रुक पाएगा, वो जाएगा। लेकिन प्रश्न वही, बाईस जनवरी का मुहूर्त तय है, वो आगे पीछे नहीं हो सकता। प्राण प्रतिष्ठा बाईस जनवरी को ही होगी।
और वो अवसर भारत के नहीं, विश्व के इतिहास में एक बड़ा अवसर होगा। उस अवसर पर उन चेहरों की उपस्थिति जिनको न्योता गया है, अयोध्या में होगी कि नहीं, ये अभी तक साफ नहीं हो रहा। और आमंत्रण ट्रांसफरेबल नहीं है, ये भी सब जानते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि मुझे आमंत्रण आए और मैं खुद ना जाके अपने सहायक को भेज दूं कि तुम मेरी हाजिरी लगा देना। नहीं, व्यक्ति के नाम पर आमंत्रण है। श्रीमती सोनिया गांधी, मल्लिक श्री मल्लिकार्जुन खड़गे, नीतीश श्रीमान नीतीश कुमार, इस इस तरह के आमंत्रण हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं कि विपक्ष को भूमिका तय करनी होगी, वो जाएंगे कि नहीं जाएंगे अयोध्या। कि एक और भाजपा है जो अयोध्या के साथ अपने को जिसने पूरी तरह से जोड़े रखा, आदि से इति तक, आदि से आदि से अंत तक, आंदोलन से लेकर और लोकार्पण तक, पूरे साथ, पूरे पड़ाव में, पूरे अयोध्या के यात्रा मार्ग में। और अभी भी भाजपा ये कह रही है कि हम हर लोकसभा क्षेत्र से पांच हजार लोगों को दर्शन कराएंगे अयोध्या में भगवान राम के मुँह लोकार्पण के बाद। और दूसरी तरफ विपक्ष है जो अभी तक सिर्फ एक वाक्य तय कर पाया बोलने के लिए कि भगवान बुलाएंगे तो जाएंगे, और भगवान बुलाता है तो कौन रुक पाता है।